Hello and welcome, news India देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा अग्रवाल और आज हमारे साथ स्टूडियो में ऐसे शख्स मौजूद हैं जिन्हें देखने के बाद आपके चेहरे पर स्माइल जरूर आ जाएगी, क्योंकि लोगों को हंसाना ही इनका काम है। तो मैं चाहूंगी कि एक बार हमारे गेस्ट का परिचय मैं आपको इस साथ करा दूं। हमारे साथ Shane Alam मौजूद हैं, साथ ही Monu जी हैं और shazi हमारे साथ मौजूद हैं। और यूट्यूब पर लोगों के लिए comedy video, funny video बनाना इनकी पहचान है। 2 in 1 vines, million followers YouTube पर और न केवल यूट्यूब बल्कि इंस्टाग्राम पर भी ये सफ़र लगातार जारी है। सबसे पहले तो मैं आप लोगों का स्वागत करना चाहूँगी NewsIndia के प्लेटफॉर्म पर। देखिए, जब हम बात करते हैं लोगों को हंसाने की, मुस्कुराने की, और जब हम बात करते हैं एक अनजान से पहचान बनाने के सफ़र की, तो मैं चाहूँगी आप लोगों से ये जानना कि आखिर 2 in 1 vines आप लोग क्रिएट करें और उसका आप फेस बने, लोगों को आप हंसाएं, क्योंकि एक टैगलाइन भी है आप लोगों की जो आपने यूट्यूब पर लिखा हुआ है कि दुनिया का सबसे प्यारा और मुश्किल काम है लोगों को हंसाना।
हाँ जी,
बिल्कुल। तो कैसे इस सफ़र की शुरुआत हुई अनजान से पहचान बनाने की? आज हर एक व्यक्ति जो आज देख रहा होगा NewsIndia, उनके चेहरे पर मुस्कान जरूर होगी आप लोगों को देखने के बाद।
इसकी शुरुआत तो हमने सोची नहीं थी कि हम ऐसा कुछ क्रिएट करेंगे या आगे कुछ ऐसे यूट्यूब चैनल क्रिएट करेंगे, कुछ हंसाएंगे लोग बागों को लेकिन था बस एक हमारे round2hell चैनल है, हमारे सीनियर, तो वो वीडियोस बनाते थे, तो हमने देखा यार जब ये बना सकते हैं तो हम भी बनाएंगे।
जी। हाँ, हाँ। अच्छा।
हमें भी लगता था यार हमें भी कुछ करना है ऐसा जिससे हमें मज़ा आए और जो हमें देखे उसे भी सामने वाले को मज़ा आए।
हाँ। हम्म।
तो हमने फिर इसी तरीके से एक चैनल क्रिएट करा फन टू मस्ती के नाम से।
हम्म।
तो हमने उस पर वीडियोस अपलोड करी, फिर चली काफ़ी, लेकिन रेस्पॉन्स थोड़ा बहुत कम आया।
हम्म। हम्म।
फिर उसका लगभग एक साल हमने उस पर वर्क किया और शायद 3000 सब्सक्राइबर हो गए थे उस पर।
हम्म। अच्छा।
लेकिन वो हमें किसी रीज़न की वजह से डिलीट करना पड़ गया चैनल।
ओ।
कुछ हो गई थी प्रॉब्लम, तो उसकी वजह से हमने डिलीट करा। फिर हम डिमोटिवेट हो गए काफ़ी कि यार अब क्या करें।
लेकिन उसके बाद भी हमने सफ़र जारी रखा। फिर एक दूसरा चैनल बनाया हमने you gangster नाम से।
ओके।
क्योंकि हम उस टाइम पर गैंगस्टर टाइप की वीडियो बनाते थे।
अच्छा, अच्छा।
तो हमने नाम सोचा यार क्या नाम रखें इसका, तो सजेस्ट आया कि वो करते हैं you gangster.
हम्म।
हाँ, तो एक बार हम शूट कर रहे थे ऐसी, तो जो लोग आते हैं पूछते हैं भाई क्या कर रहे हो, हम कह रहे हैं वाइन्स बना रहे हैं, कॉमेडी वाइन्स।
हम्म।
अच्छा, किस नाम से चैनल है आपका? हम बोले you gangster. तो वो बोले क्या you cancer? <laughs> मैंने कहा नहीं, you gangster नाम से चैनल है।
जी जी।
इस तरीके का।
तो जब भी हमने डिसाइड कर लिया कि एक तो ये नेम जो है इसका नेम चेंज करना पड़ेगा, कुछ ऐसा सिंपल सा नेम होना चाहिए जो इंसान सर्च कर सके आराम से यूट्यूब पर।
हाँ जी।
और उसे एकदम से मिल जाए चैनल। तो इसी वजह से हमने सोचा क्यों ना एक सिंपल सा नेम हो 2 in 1, और वाइन्स जो हमने लिया ये जैसे हमारे भुवन में बीबी के
बीबी के वाइन्स।
हम्म हम्म हम्म
वाइन्स, आशीष चंचलानी वाइन्स, तो हमने सोचा यार वाइन्स इसमें से उठा लें और ट्विन बना हमारा ये हो गया।
हाँ, हमारा मतलब
तो
हाँ 2 इन 1 इस तरह से हो गया।
कॉम्बिनेशन बन जाएगा। हाँ।
इस टाइप से ये नेम क्रिएट हुआ हमारा और फिर इस पर लगातार वीडियो बनाना स्टार्ट कर दिया हमने।
ओके। ओके।
हुँ।
जैसे इस सफ़र की शुरुआत हुई तो आपने जो टैगलाइन लिखा है वो बहुत अट्रैक्टिव टैगलाइन है। आपने लिखा है कि सबसे लंबा और प्यारा शब्द है स्माइल। लेकिन अगर हम आज के यूथ की अगर बात करें तो आपको नहीं लगता कि आज के अकॉर्डिंग जो यूथ है, अगर आप मुझे ही देख लीजिए, बहुत से शोज ऐसे हैं जो लोग उन पर हंसते हैं लेकिन मुझे हंसी नहीं आती है। हर किसी की चॉइस को ख्याल में रखते हुए लोगों को हंसाना ये बहुत ज़्यादा टफ है आज के लिए।
हाँ, हाँ। ये मैम बहुत ज़्यादा टफ है।
हाँ जी।
हाँ।
अ, ऐसा होता है कि लोगों को हँसाना ही सबसे बड़ी कला है।
बिल्कुल बिल्कुल।
रुला तो आदमी सकता है, किसी को चोट दे करके, लेकिन हँसाना एक बड़ी कला है।
बिल्कुल। हम्म।
तो मेरा ये मानना है कि अ, लोगों को हँसाना मतलब ज़्यादा बेहतर तरीके से आना चाहिए हमें।
हम्म।
कभी कभी ऐसे भी होता है कि हमारा मूड ऑफ होता है लेकिन फिर भी हमें हंसाना पड़ता है कैमरे के सामने।
बिल्कुल।
कभी कभी ऐसा होता है कि किसी ने कुछ बात बोल दी तो एक्ट उसे फनी एक्ट माना एकदम से, और फिर लोगों को हंसाना एक बहुत बड़ी बात है।
हम्म हम्म हम्म। हम्म। तो जब आप वीडियो बनाते हैं तो जैसा आपने बोला भी कि लोगों को हंसाना ये सबसे टफ काम है,
हुँ।
जी जी।
तो कई बार होता है, आपने जिक्र भी किया कि आप सैड होते हैं फिर भी लोगों को हंसाना है, वो मूड बना पाना, वो पूरा ऑरा क्रिएट करना, और उसके बाद कंटेंट ऐसा हो कि अगर करोड़ों जनता देख रही है, मिलियन लोग आपके फॉलोअर्स हैं, तो हर एक के चेहरे पर स्माइल आनी चाहिए और हर किसी की अपनी अपनी पसंद है, तो
फिर भी जी। हाँ जी।
हाँ, हाँ।
कंटेंट का आइडिया कहाँ से आता है?
अ, कंटेंट का आइडिया तो देखिए मैम समाज से ही आता है, हमारे आस-पास के जो लोग हैं अ, उन्हीं को देख कर के हम ये चीज़ कर पाते हैं।
हम्म। जी। हम्म।
ऐसा होता है कि
हम्म।
कंटेंट कभी कभी तो अब इतनी चीज़ हो गई, सपनों में कंटेंट आ जाता है कि सपने आते हैं तो सपनों को लेकर कई वीडियोस हमारी ऐसी हैं जो सपने में, मेरे सपने में आई तो हमने वो करी।
<laughs> हम्म। अच्छा।
हाँ, इस
हाँ वो
मतलब रात को जैसे सोते हैं,
टाइप से मतलब
हाँ, एग्जाम्पल एक, ये तो फिर वो फुकरे मूवी वाला सीन हो गया,
पूरी एक हाँ। हाँ, हाँ, बिल्कुल
<laughs> मूवी
राइट?
फुकरे वाला सीन है।
वाला टाइप था।
हाँ, तो एक एग्जाम्पल कोई ऐसा ख्वाब आया हो आपके सपने में और आपने सोचा हो कि ठीक है कल तैयारी करते हैं, चलो भाई आज करते हैं वीडियो की तैयारी।
हाँ।
एक, एक अ मैजिकल ट्री नाम से हमारी एक यूट्यूब पर वीडियोस है, तो उसका मेरे को सपना आया था एक
हाँ। अच्छा।
हम्म, इसको भी आया था।
काफ़ी, तो सपना आया, मैंने इनको बताया भी यार इस टाइप का सपना आया हो, क्यों ना हम इस टाइप का कॉन्सेप्ट क्रिएट करें, तो कुछ कुछ यूनिक ही था वो।
हाँ। हाँ।
ऐसा होता कुछ तो हम देखते हैं, किसी को देखा मूवीज़ में देखा क्या यार जैसी बना लें, लेकिन नहीं, वो सपने में निकला ऑटोमेटिक।
हाँ। हाँ।
तो हमने फिर वो मैंने दोनों से शेयर करा कि यार सोच रहे, तो फिर हमने डिस्कस करा कि ऐसे नहीं ऐसे कर सकते हैं, तो कुल मिला के एक हमारी वो स्टोरी स्क्रिप्ट में कन्वर्ट हो गई पूरा वो कंसेप्ट,
अच्छा।
हाँ।
और हमने फिर कर दिया अपलोड।
मतलब सपने को एक हमने स्क्रिप्ट उतार दिया।
अच्छा, बहुत खूब।
सपना रियलिटी में आ गया हमारा।
हाँ।
बिल्कुल।
मतलब ऐसा है रात को सपना देखो और दिन में उसको पूरा करो।
हाँ, वही।
बहुत खूब, बहुत खूब।
हाँ।
अच्छा, एक सवाल जैसे आ, हम बैठे होते हैं या जब मैं देख भी रही थी आपकी कई वीडियोस, तो मतलब एक सवाल मेरे जहन में आया, लोग डॉक्टर बनना चाहते हैं, इंजीनियर बनना चाहते हैं, लोग दिन रात मेहनत करते हैं कि सरकारी नौकरी करेंगे, लेकिन आप लोगों ने सोचा कि round2hell में आप थे, उसके बाद आपके पास शायद मुझे लगता है एकदम से ख्याल तो आया नहीं होगा या फिर प्लान आपने बनाया नहीं होगा, तो कुछ ना कुछ आपने सोचा होगा, लेकिन इंजीनियर, डॉक्टर और सरकारी नौकरी को साइड करके लोगों को हंसाने का ये रास्ता आपने चुना और उसमें भी आप तीन लोग एक साथ हैं और शायद मुझे लगता है ये टीम आगे बढ़ेगी ही, कम तो होने वाली नहीं है।
नहीं, नहीं। हुँ। हाँ।
तो ये भी मैं जानना चाहूंगी कि फैमिली का कितना सपोर्ट मिलता है इस चीज़ के लिए?
बढ़ेगी।
अ, अब तो मैम फैमिली का अच्छा खासा सपोर्ट मिलता है, लेकिन पहले नहीं मिलता था।
हाँ।
अ, फाइनेंशियली प्रॉब्लम भी थी कि अपने पास से ही काम करना था, अपनी जेब से ही पैसा लगाना था।
हाँ। हाँ।
हाँ।
तो ये सब चीज़ें अ, शुरुआत में झेलनी पड़ती हैं।
हम्म।
अ, एक तरीके से जैसे कि मतलब एक लॉन्ग टर्म टाइम देना पड़ता है इस चीज़ को और समाज के ताने कि भई ये क्या कर रहा है, भई तुम्हारा बेटा क्या कर रहा है ये,
हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
हुँ।
और ये लोग क्या कर रहे हैं, आप काम करो या आप पढ़ाई करो, स्टडी करो। अब हम स्टडी भी साथ में कर रहे हैं और अपना काम को भी लेकर के चल रहे हैं।
हम्म।
हमने जो है जो हमारा समय था खेलने का, उसको हमने अ, इधर काम पे दे दिया।
हम्म। हम्म।
मतलब एक तरीके से काम मान करके इस जगह दे दिया और उसकी वजह से आज हम आपके सामने बैठे हुए हैं।
हुँ।
बहुत खूब।
हाँ।
आ, <laughs> एक सवाल मेरे जहन में भी होता है और आज के टाइम में हर एक यूथ के मन में ये सवाल होता है कि यूट्यूब से बहुत मोटा पैसा आप कमा सकते हैं।
हुँ, हुँ। <laughs>
क्या ऐसा है? क्योंकि आप कह रहे हैं कि फाइनेंशियली चीज़ें पहले इतनी ठीक नहीं थी, लेकिन अब मिलियन फॉलोअर्स आपके यूट्यूब पर हैं, फिर उसके बाद इंस्टाग्राम पे भी आपके फॉलोअर्स लगातार बढ़ रहे हैं, क्या वाकई मोटा पैसा छाप सकते हैं यूट्यूब के जरिए?
हुँ।
हाँ, यूट्यूब के ज़रिए हाँ, बिल्कुल ऑफ़ कोर्स, लेकिन कितना वो आपके ऊपर डिपेंड करता है।
<laughs> अच्छा।
जैसा आप कंटेंट दें।
हाँ।
हम्म, ओके, कंटेंट पे डिपेंड करता है कि आपका कंटेंट कैसा है, जितना मार्केट में बिकेगा उतना पैसा आएगा।
जी, जी। उतना, वो है ना जितना दिखता है इतना बिकता है।
हाँ, जितना चलेगा उतना बिकेगा।
यानी ये सच्चाई है कि अगर आप यूट्यूब पे वीडियो बना रहे हैं तो खूब मोटा पैसा आप कमा सकते हैं, क्योंकि 2in1 vines तो कमा रहा है पैसा।
हाँ।
ठीक है, आ, आप जब वीडियो बनाते हैं कई बार होता है अब्यूजिव लैंग्वेज हम यूज़ करते हैं, क्योंकि आज का ये ट्रेंड हो चुका है, है ना?
हाँ, हाँ।
लेकिन जब हम वीडियो बनाते हैं उससे पहले कई बार जैसे हम भी हैं, क्योंकि आप एक ऐसा चेहरा है जो एक चीज़ को रिप्रेजेंट कर रहा है, जैसे हम रिप्रेजेंट करते हैं, हमें भी बहुत सी चीज़ें करने से पहले सोचना पड़ता है कि कहीं ये चीज़ गलत ना हो जाए।
यस। हुँ।
तो ऐसे ही जब आप एब्यूजिव लैंग्वेज यूज़ करते हैं तो क्या उसको लेकर कभी डर नहीं लगता कि कहीं कोई नेगेटिव इम्पैक्ट ना पड़ जाए?
हुँ, हुँ।
हुँ।
हाँ, मैम देखिए ऐसा तो होता ही है कि नेगेटिव इम्पैक्ट या कुछ और,
हम्म।
हम्म।
हाँ।
ऐसा है जब हम करते हैं अब्यूजिंग, लेकिन पहले तो हमें डर लगता था कि हाँ यार कोई यार क्या समझेगा।
हाँ।
कुछ लोग वो बोलते भी थे, जैसे हमारे रिलेटिव बोलते थे क्या कर रहा है आपका लड़का, ये गाली गलौज कर रहा है, आप इसे कैसे अलाउ कर रहे हैं घर में।
हाँ। हाँ। बिल्कुल बिल्कुल।
तो फिर बट हमें जब हम कमेंट्स पढ़ते थे तो बंदे बोलते थे भाई यार कम गाली है यार, ज़्यादा होनी चाहिए, मज़े नहीं आए आपके गाली में, इतनी कम गाली।
हम्म। अच्छा, मतलब गाली देना कूल लगता है लोगों को आजकल, है ना?
बंदों को आजकल की जो ऑडियंस है उन्हें गाली पसंद आ रही है आजकल, तो थोड़ा ये भी है।
हाँ, हाँ, हाँ।
मतलब हमारी जो एरिया है उधर लैंग्वेज ही ऐसी है, गाली मतलब एक हमारा वो नहीं है उसमें, मतलब हम तो नॉर्मली बोलते हैं, वो लोगों को लगता है कि गालियाँ हैं।
हाँ। हाँ। अच्छा।
हाँ, तो थोड़ा सा एक ये भी वजह है।
जी। अच्छा, जब वीडियो बनाते हैं आप, मुझे लगता है कि अगर जब तक आपके लिए कोई चीज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं है तो हम इंसान जो एक ह्यूमन नेचर जो होता है, हम बहुत कोशिश करते हैं कि कम समय उस चीज़ को दिया जाए।
हम्म हम्म।
लेकिन मैंने आपकी वीडियोस देखी, 20 मिनट्स 30 मिनट्स की वीडियोस होती है। अगर इंस्टाग्राम पर एक मिनट में ही पूरी जानकारी लोग देख सकते हैं तो आखिर आपके यूट्यूब वीडियोस को जो कि 30 मिनट की है, 20 मिनट की है, उसे क्यों देखें? आपको नहीं लगता कि ड्यूरेशन अगर ज़्यादा हो तो लोग कम अट्रैक्ट होते हैं? ऐसा है?
हाँ, ऐसा होता है, लेकिन मैम अगर जिस चीज़ के लिए मेहनत की जाए और जिस पर दिल और जान से मेहनत की जाए तो हमें लगता है कि उसको लोग देखेंगे आकर के जब हम अच्छा बनाएंगे तो।
हम्म। बिल्कुल।
तो वो वजह है हमारे लिए एक कि लॉन्ग को लॉन्ग फॉर्मेट बनाने की भी।
मूवीज़ भी चल रही हैं आजकल, दो से तीन घंटे की होती है जब, लेकिन उसमें कुछ अच्छी बात होती है, कुछ बढ़िया होता है, इंसान तभी देखता है।
हम्म, हम्म।
अगर हम वीडियोस तीस चालीस मिनट की बना रहे हैं, उसमें कुछ ऐसा कुछ खास है नहीं तो पब्लिक नहीं देखेगी।
बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म। हम्म।
अगर कुछ हमने कुछ उसमें अच्छा डाला है, कुछ अट्रैक्टिव है जो ऑडियंस को पसंद आ रहा है तो ज़रूर देखेगी, चाहे वो चाहे दो घंटे की भी बना सकते हैं हम, लेकिन होनी चाहिए इस लायक ड्यूरेशन।
हम्म। हम्म। तो वीडियो बनाने के लिए क्या पहले आप लोग भी मतलब बाकी लोगों की तरह पहले पूरा रिसर्च करते हैं या फिर उसको लेकर डायरेक्ट आप प्लान तैयार किया और वीडियो शूट करने निकल जाते हैं?
हाँ, वो तो डिपेंड करता है कंटेंट पर। कुछ ऐसा होता है कि एकदम से डायरेक्टली करना पड़ता है और कुछ ऐसा होता है कि उसके लिए रिसर्च की जाती है, जिस पे मतलब जैसे कि कुछ हॉलीवुड टाइप सा बनाना होता है, अ, तो उस पर जो है थोड़ा रिसर्च भी की जाती है और वैसा होता है जो बेसिकली होता तो उस पर जो है डायरेक्टली काम भी किया जाता है।
अच्छा। हम्म, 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 हम्म। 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 आपसे जानना चाहूंगी क्योंकि आप तीन बैठे हैं और मुझे तो वो काफ़ी सीधे लग रहे हैं, आप में से कौन है जो सबसे ज़्यादा खुराफाती है और कौन है जो बहुत ज़्यादा सीधा है? कोई भी कंटेंट आता है तो प्रॉब्लम उन्हें होती है कि नहीं यार इस पे नहीं दूसरा कंटेंट बनाते हैं, कोई है ऐसा आप तीनों में?
हाँ है ना, साने भाई हमारे बहुत सीधे हैं। जब भी कोई कंटेंट आता है तो उस पर डिबेट चलती है कि भाई ये नहीं ये रखेंगे यार।
हाँ। अच्छा।
फिर जहाँ दो बंदे एक साइड हो गए तो वहीं हाँ ठीक है ये रख लेते, ये हो जाता।
हम्म। हम्म।
कभी ऐसा कुछ हुआ नहीं। और खुराफाती ये सीधा भी है जितना इतना खुराफाती भी है।
हाँ, मतलब टेढ़ा भी तो नहीं हूँ अंदर से <laughs> ऐसे नहीं है।
अच्छा।
हाँ।
अच्छा, मैंने जब वीडियोस देखी आपकी, कई वीडियोस मैंने स्क्रॉल की, तो मैंने उसमें देखा कि एट द टाइम जो करंट में चीज़ें चल रही हैं उस पर आप तुरंत वीडियोस क्रिएट करते हैं। तो क्या वो इसलिए क्रिएट किया जाता है ताकि, क्योंकि वो ट्रेंडिंग में है और आपको पता है कि ये वीडियो इस बार धमाल मचा देगी, इसलिए क्रिएट किया जाता है, या फिर उस वीडियो के जरिए कोई मैसेज देने का उसके पीछे एम रहता है आप लोगों का?
हाँ देखिए, ऐसी कुछ रहता है। एक तो ट्रेंडिंग है, ठीक है, ऊपर से हम मैसेज भी देना सोचते हैं।
हाँ। हम्म।
जैसे कि अभी एक हम वीडियो शूट करने वाले हैं जो करेंगे उसी का हमने तीनों ने गेटअप ले रखा है, आपको दिख रहा होगा, थोड़ा हमारा चेंजिंग है बिग बॉस के ऊपर, तो उस पर हमने काफ़ी रिसर्च भी की है और अब उसी पर हम काम कर रहे हैं।
हम्म। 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 अच्छा। हाँ।
ऐसा होता है ना जैसे ऑडियंस को जो दिख रही चीज़ ट्रेंडिंग में, तो हम सोचते हैं हर कोई बंदा रिलेट कर लेगा इस चीज़ को, क्यों ना ये बंदा ऐसे देख रहे हैं इस टाइप का, तो हम क्यों ना अलग करके दिखाएं इनको जो मज़ा आए देखने में।
हाँ।
तो इस टाइप ट्रेंडिंग टॉपिक सही रहता है, बढ़िया रहता है।
हम्म। हम्म। ठीक है, एक लास्ट सवाल मैं आप लोगों से करना चाहूंगी। जब आप लोगों का मोटिव ही सिर्फ लोगों को हंसाना है, जो आजकल की यूथ है जो बहुत जल्दी डिप्रेस्ड हो जाती है, उनके लिए क्या मैसेज देना चाहेंगे आप?
हाँ जी।
उनके लिए एक ही मैसेज है कि वीडियोस देखें हमारी तो डिप्रेशन थोड़ा बहुत दूर हो सकते हैं।
जी।
फुल मेहनत कर रहे हैं।
नहीं, ऐसी ऐसी कमेंट्स भी आती हैं कि भाई यार मैं अभी सैड था, आपकी वीडियो देखी मैंने तो मेरा मन खुश हो गया और मज़ा आ गया भाई देख के, यार जल्दी जल्दी वीडियो लाया करो।
हाँ। बहुत खूब।
एक तो हमारी ड्यूरेशन करीब डेढ़ महीने की होती है, तो लोग कहते हैं यार जल्दी जल्दी लाया करो वन वीक में, तो इतनी जल्दी आ नहीं पाएगा वैसे तो पता ही है क्योंकि कंटेंट लंबा होता है।
हाँ। हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। जल्दी से आप भी बता दीजिए। जी।
हाँ, उनसे यही कहेंगे कि आप जो है खुश रहिए, अपने परिवार में रहिए और हँसते खेलते रहिए। देखिए दूसरे के लिए बुरा ना सोचें आप, बस उसी में ही आप खुश हो जाएंगे।
हम्म। हम्म, ठीक है। तो आज हमारे साथ देखिए खास शख्सियत मौजूद थी और सबसे बड़ा मैसेज यही है कि आपके लिए मुस्कुराना, क्योंकि ये दुनिया का सबसे हसीन शब्द है और आपके लिए मुस्कुराना बहुत ज़रूरी है। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने अपना कीमती समय हमें दिया और इसी के साथ फिलहाल के लिए बस इतना ही।
Thank you ma'am.
नमस्कार।